हेलो फ्रेंट्स में आपका स्वागत है आज मैं आपको फिर एक तरह के टोपी का डिजाइन बतला रही हूं इसके लिए आपको करना है कि यह आप फिता से ही स्टार्ट होगी यह जैसे मैंने नौनों फित फंदे के यह ले लिये हैं यह फिता यहां आकर आप 6 इंच बून ज तरह से लिए यहां स्टाइट किया है देखो यह यह 3 से उठाया यहां 15 हुआ फिर इसको घटा कर यहां नौ पर लाए नौ से फिर आप इसको बुंते-बुंते बढ़ते-बढ़ते आपको यहां तक लगभग 40 फंदे लाने हैं एक प्रक्स 40 पंदे लाने यहां फिर उसी तरह से इस तरफ का फीता पकड़िए फिर इसी तरह से तीन से उठाईए और बढ़ते बढ़ते यहां आया और फिर एक उल्टा एक सिधा आप तो देखी रहा है यहां से आप आये तीन से यहां इस्टाट के तो फिर यहां 15-17 जैसा हो आपको आते आते फिर यहां चले आए फिर एप्रोक्स फिर 40 फंदे यहाँ है यह 40 फंदे हुए और 20 फंदे में 100 में मतलब समझ हो कि यह 20 के यह हुए फंदे यह जो आप 40-40 ही मत बुनना इसको 50-50 लाना यहां से यहां तक 50-50 तो 100 हुए 100 में आकर बीच के यह आपको खटा देना है अलग कर लेना है जिसका आप यह हैट जैसा बनाओगे यह 20 फंदे बीच में रहेंगे इसका हैट बन जाएगा और इस सरे जॉइन्ट हो गया है मतलब एक में ही आ जाएंगे जब आप यहां तक पहुचोगे पचासी धर के पचासी धर के फिर साथ बुनते चले जाना यहां लगभग आप इसको इतना बुनना है यह चार इंच लगभग चार इंच बुनाई के बाद आप इसको एक दो तीन चार पांच छे छे तरफ से तीन का एक तीन का एक तीन का एक करते करते आप लास्ट तक लाना है उसके अदि यह उखड़ गया है इसमें भी आप गुलाव का फुल बनाना हूं और एक ये, ये क्रोसिये से मैंने बनाया है, ये देख लो, ये क्रोसिये की बनी हुई है, चेन बना कर एक बीच में डाला, छोटा सा क्रोसिये की बनी हुई है, और एक इस साइड से है, तो देखो तोस्तों, ऐसे तोपी रहेंगे, यहाँ पर भी आप एक ये टकी बना कर डा तो यह सिर्ट काहां से हुई यहां से स्टार्ट बुनना है उस में से यहां से कुछ दूरी बुनने चार लाइन बुनने के बड़ यह 20 फजन्द हटानानी है जो कि दोनों सैट से घटते घटते दस फन्द चालेंगे और इस 10 फंद ही उसके बाद इस तरह से आप दो ख़र श्यालuzzy पना लो इसे फीर जब इतना बन जाने के बदागोरी यह पर ते जाएंगे इस यहां भी टिकी बनेगी लगेगी यह बहुत खुबसूरत टोपी लगेंगे यह आपके जो है यह दोनों साइड आजाएंगे कान के पास लगवार यह बीच के आजाएंगे हैट के पीछे सोरी और यहां पर एक टिकी और बनेगी कि आप लोगों को पसंद आया होगा समझ भी गया होंगे और हां मेरे चैनल को आप लाइक करना सब्सक्राइब करो और दोस्तों में सेर करो थेंक यू